देखो, अभी चार दिन के बाद हमारा फुल मैप rank का सीजन खत्म होने वाला है। तो अगर आप अभी भी master नहीं पहुंच पाए तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा काम की होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे tips and character combination के बारे में बताने वाला हूँ, जिसका अगर आप यूज करते हो ना तो आपको हर एक मैच में बहुत ही ज्यादा प्लस मिलेगा, जिससे कि तीन चार दिन के अंदर आप काफी आसानी से सीजन के खत्म होने से पहले ही master पहुंच जाओगे। एंड इन सभी टिप्स का यूज करके आप अगले सीजन में जल्दी जल्दी rank push कर सकते हो। सबसे पहले देखो, अगर आपको हर एक मैच में फुल प्लस चाहिए तो आपको एक ऐसे कैरेक्टर कॉम्बिनेशन का यूज करना है जिससे कि आप ज्यादा से ज्यादा किल्स भी कर पाओ एंड साथ ही कई सारे डिफिकल्ट सिचुएशंस, जैसे कि अगर आपके ऊपर कोई बंदा लगातार लॉन्चर मारने लगता है, या फिर अगर आपके ऊपर थर्ड पार्टी हो जाती है, या फिर अगर आपको कोई बंदा काफी ज्यादा डैमेज कर देता है, तो इन सारे सिचुएशंस में भी ये कॉम्बिनेशन आपको हेल्प करे। तो इसके लिए एक्टिव कैरेक्टर में आपको यूज करना है ओरियन कैरेक्टर का स्किल, एंड जो तीन पैसिव कैरेक्टर्स है इसमें आपको मिगुएल, सोनिया एंड लुकेटा का यूज करना है। देखो, ओरियन तो आपको हर टाइप के डैमेज से तो बचाता ही है, जैसे कि लॉन्चर, ग्रेनेड या फिर एनिमी से डैमेज हो गया या फिर जोन से डैमेज हो गया, बट इसी के साथ ही आपको उस टाइम पे भी हेल्प करती है जब आपके पास कोई ग्लू नहीं होता है ना, तो आप ओरियन का यूज करके काफी आसानी से कवर में जा सकते हो एंड ओरियन का यूज करके आप काफी आसानी से रश भी कर सकते हो। अब जब आप ओरियन के साथ मिगुएल का यूज करोगे तो इसकी वजह से आप ओरियन को अनलिमिटेड टाइम यूज कर पाओगे। एंड सोनिया देखो आपको कई सारे इंटेंस सिचुएशंस में बचाता है, खासकर शॉर्ट रेंज में सोनिया की वजह से आप बहुत सारे हारे हुए फाइट्स जीत जाते हो एंड आप वहां पे बच जाते हो। एंड लुकेटा की वजह से दो बंदे को मारने के बाद आपको 50 का एक्स्ट्रा एचपी स्लॉट मिल जाता है, यानी कि आपके पास 200 की जगह टोटली 250 एचपी होती है, जो कि आपको अगेन फाइट देते टाइम बहुत ज्यादा हेल्प करता है। अब ये तो हो गए इन कैरेक्टर्स। अब पेट में आपको ओटेरो पेट का यूज करना है या फिर आप फाल्को का भी यूज कर सकते हो। अगर आप मेरी तरह स्टार्टिंग में किसी एक सेफ जगह पे लैंडिंग करते हो जहां पे ज्यादा बंदे नहीं आते हैं, तो आप वहां पे ओटेरो पेट का यूज कर सकते हो। इसकी वजह से जब भी आप कोई भी हीलिंग आइटम यूज करते हो ना, तो जितना भी एचपी आपको मिलता है ना, उसका 55% आपको ईपी भी मिल जाता है। तो जब इसकी वजह से आपको ईपी मिल जाएगी तो आप ओरियन का स्किल दोबारा यूज कर सकते हो। अब सेकंड डे में देखो, आप ज्यादा से ज्यादा अभी लेट नाइट में खेलने का ट्राई करो, आप दिन में ज्यादा मत खेलो। अगर आप रात के बारह से सुबह के छह बजे के बीच खेलते हो ना, तो इस टाइम पे लॉबी बहुत ही ईजी आती है। ये चीज मैं आपको अपनी एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। आपको पता होगा कि सीजन के स्टार्टिंग में मैंने rank push करके ग्रैंड master किया था, तो उस टाइम पे मैं ज्यादा से ज्यादा बारह से छह के बीच में ही खेलता था, जिसमें लॉबी काफी ज्यादा नॉर्मल आती थी। आप काफी आसानी से ऐसी लॉबी में छह किल्स तो निकाल ही लोगे। और हाँ, अगर आपको और भी ज्यादा नूब लॉबी चाहिए तो आपका जो मैच मेकिंग का एस्टिमेटेड टाइम होता है ना, तो अगर वो टाइम टू मिनट थर्टी सेकंड्स के आसपास या फिर इससे ऊपर होता है ना, तो आपकी लॉबी बहुत ही ज्यादा नूब जैसी आएगी। अब थर्ड टीम में देखो, आपको स्टार्टिंग में ना कम से कम तो दो किल्स निकालने का ट्राई करना ही करना है। स्टार्टिंग के थ्री मिनट्स में देखो आपको दोबारा रिवाइव होने का मौका मिलता है, तो इस चीज का आपको पूरा फायदा उठाना है। अगर आप स्टार्टिंग में दो तीन किल्स निकाल लेते हैं ना, तो इससे आपका कॉन्फिडेंस काफी ज्यादा बढ़ जाता है। एंड देखो, जो आपका कॉन्फिडेंस अच्छा होता है ना, तो इससे ना आप काफी आसानी से किसी भी मैच को बुया निकाल सकते हो। और स्टार्टिंग के थ्री मिनट्स में ना एक चीज का आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना है, जब आपका हार्ट वाला साइन रेड हो जाता है ना, यानी कि जब आपका थ्री मिनट खत्म होने लगता है, तो उस टाइम के बाद से ना आपको थोड़ी देर तक फाइट नहीं लेनी है, क्योंकि देखो अगर आप तब फाइट लेने लगोगे तो कब थ्री मिनट खत्म हो जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। एंड अगर आप वहां पे मर जाओगे ना तो आपका काफी ज्यादा माइनस लग जाएगा। तो इस चीज का आपको काफी ज्यादा ध्यान रखना है।
जैसे आपका हार्ट वाला साइन रेड होता है ना तो आपको वहाँ पे फाइट को अवॉइड कर देना, आपको किसी सेफ़ जगह पे चले जाना है। अब जो फोर्थ टिप है, इसमें देखो जो भी आपको छोटे छोटे जोन्स बनते हैं ना, जैसे कि थर्ड जोन हो गया, फोर्थ जोन हो गया, इन सारे जोन्स में ना आपको पहले ही जोन को कवर करके अंदर जाके बैठ जाना है किसी कवर के पास। इससे ना आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। अगर आप पहले से ही जोन के अंदर किसी कवर के पीछे सर्वाइव करते हो तो वहाँ पर अगर कोई बंदा बाद में जोन के बाहर से आएगा ना तो उसको आप काफ़ी आसानी से खत्म कर सकते हो। और सेकंड जोन के बाद जितने भी जोन्स बनते हैं ना, यहाँ पे ना आपको जोन के बाहर फाइट नहीं लेनी है। अगर आप फाइट लेते लेते जोन के बाहर ही फंस जाते हो ना तो आपको वहाँ पे बहुत ही गंदा डैमेज पड़ेगा जोन का, जिससे कि जोन को कवर करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। अब फिफ्थ टिप में देखो, आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपके जो भी फेवरेट गन्स है ना, उन्हीं को यूज़ करने का ट्राई करना है। अगर आप अपने फेवरेट गन्स यूज़ करते हो ना, जैसे कि देखो मैं अभी के टाइम शॉर्ट रेंज में एम पी या फिर एम का यूज़ करता हूँ एंड लॉन्ग रेंज में मैं स्कार थ्री या फिर एम सिक्सटी थ्री का यूज़ करता हूँ। तो ये सभी गन्स जब मेरे पास होती है ना तो मेरे को अपने आप काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ जाता है एंड मैं लगभग अधिकतर फाइट को काफ़ी आसानी से जीत जाता हूँ। एंड एक और चीज़ देखो, लूट में ना आपको ज़्यादा से ज़्यादा सुपर मेडिकेट्स एंड इनहेलर्स रखने का ट्राई करना है। अगर आपके पास ज़्यादा सुपर मेडिकेट्स या फिर इनहेलर्स होते हैं तो आप किसी भी सिचुएशन में बच सकते हो, चाहे आप जोन के बाहर फंसे हुए हो या फिर चाहे आपको किसी एनिमी ने काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया है। अब आगे बढ़ने से पहले क्या भी वर्ल्ड कप में पैसे कमाना चाहते हैं तो आज मैं आपको बताऊँगा वन एक्स बेट के बारे में, जो बहुत ही ज़्यादा ट्रस्टेड वेबसाइट है। ये सिर्फ़ इंडिया में ही नहीं, बल्कि और भी 135 कंट्रीज़ में वर्क करती है। यहाँ पे आपको फ़र्स्ट डिपॉजिट पे as a welcome bonus 33,000 का बोनस मिलेगा एंड यहाँ पे आप किसी भी स्पोर्ट्स पे प्रेडिक्ट करके पैसे अर्न कर सकते हैं। और जो जीते हुए पैसे उसे आप दो मिनट्स में अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करा सकते हो या फिर फ़ोन पे गूगल पे पेटीएम के थ्रू आप without any tax and commission के विड्रॉ कर सकते हो। एंड सिर्फ़ इतना ही नहीं, यहाँ पे आपको more than three thousand live casino games भी मिलेगा। तो देर किस बात की है, लिंक आपको कमेंट बॉक्स एंड बायो में मिल जाएगा। जल्दी जल्दी जाओ डाउनलोड करो नेक्स्ट बेट को and use my promo code play twenty three जिससे आपको मिलेगा forty two thousand and nine hundred का बोनस। अब अगले टीम में देखो, अगर आप किसी दो एनिमी को फाइट लेते हुए देखते हो ना तो आपको वहाँ पे ज़रूर से थर्ड पार्टी करना है, क्योंकि देखो थर्ड पार्टी करने से आपको किल्स काफ़ी आसानी से मिल जाते हैं। यहाँ पे देखो मेरे को कितनी आसानी से दो किल्स मिल गए, सामने दो बंदे फाइट ले रहे थे तो मैंने यहाँ पे थर्ड पार्टी करके उन दोनों का किल उठा लिया। अब देखो अगर हम थर्ड पार्टी करते हैं तो इसमें तो हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, बट वहीं हमारे ऊपर जब एनिमीज थर्ड पार्टी कर देते तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, काफ़ी बार तो हम मर भी जाते हैं। तो जब आपके पास थर्ड पार्टी होती है ना, तो अगर आपके पास मिनी लॉन्च पैड होता है ना, तो आपको जल्दी से मिनी लॉन्च पैड लगा के कहीं दूर भाग जाना है, आपको वहाँ पे फाइट नहीं लेनी है। अगर आप वहाँ पे फाइट को कंटिन्यू करोगे ना, तो अगर आप किसी एक बंदे को मार भी दोगे तो हो सकता है तीसरा बंदा आपको मार दे। तो ऐसे सिचुएशंस में आपको जल्दी से जल्दी वहाँ से एस्केप होने का ट्राई करना है। अब अभी मैं आपको एक मिस्टेक के बारे में बताता हूँ जिसे हम लोग अक्सर करते हैं, इसकी वजह से हम कई बार मर भी जाते हैं। देखो अगर आप ओपन एरिया में किसी येलो चेस्ट बॉक्स या फिर वेंडिंग मशीन से कुछ लूट कर रहे हो तो आपको हमेशा वहाँ पे ग्लूआ लगा के ही लूट करनी है। और अगर आप अपने किसी टीममेट को वेंडिंग मशीन से रिवाइव कराने जा रहे हो तो वहाँ पर आपको जरूर से पहले ग्लूआ लगा देनी है, फिर आपको रिवाइव कराना है। क्योंकि जब आप येलो चेस्ट बॉक्स या फिर वेंडिंग मशीन से लूट करते हैं तो आपका ध्यान यहाँ पे लूट करने पे होता है, तो वहाँ पर अगर कोई एनिमी आपको स्पॉट कर लेता है तो आपको काफी आसानी से वो फिनिश कर देगा। एंड इसकी वजह से मैं बहुत और मरा ही हूँ, तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो यार यही था आज की वीडियो के लिए। अब अगर आपको सीएस की टिप्स चाहिए तो आप लेफ्ट वाली वीडियो को देख सकते हो, एंड वहीं अगर आपको सीएस के लिए एक बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन चाहिए तो आप राइट वाली वीडियो को देख सकते हो।
और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक जरूर कर देना, एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर देना। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं एक और वीडियो में।